हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel VK adda 2.0 में। पिछले वीडियो मैंने आपको बताया था कि आप पीडीएफ फाइल के ज़रिए Educational Video कैसे बना सकते हैं और उसी वीडियो मैंने आपको बताया था कि इसके लिए आपको पीडीएफ फाइल क्रिएट करना पड़ेगा। तो सो आज हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं। और उसके पहले आप हमारे channel पर नए हैं तो channel को subscribe कर लीजिएगा और घंटी के बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा, जिससे कि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको स्टार्ट करते हैं। इसके लिए आपको दो एप्लीकेशन Play Store से डाउनलोड करना होगा। इसके लिए हम अपने Play Store ब्राउज़र पर जाएंगे और वहां पर आप सर्च बॉक्स में टाइप करेंगे Microsoft Office वर्ड, ये नाम से आप टाइप करेंगे और यहाँ से आप इसको इंस्टॉल कर लेंगे। देखिए मैंने इसको डाउनलोड और इंस्टॉल कर रखा है, तो मेरे में ये ओपन का ऑप्शन दिख रहा है। आप यहाँ से इसको बड़ी आसानी से ही इंस्टॉल कर लेंगे। और उसके बाद आपको हिंदी टाइपिंग करना है तो आपको एक कीबोर्ड डाउनलोड करना पड़ेगा। इसके लिए आप अपने सर्च बॉक्स में जाएंगे और यहाँ पर टाइप करेंगे आप गूगल इंडिक, इतना टाइप करेंगे और यहाँ पर लिखेंगे गूगल इंडिक, इतना आप टाइप करेंगे तो देखिए आपके सामने ये दिख जाएगा ऐसा इंटरफेस। देखिए मैंने इसको भी डाउनलोड और इंस्टॉल कर रखा है, तो मेरे में ये ओपन का ऑप्शन मांग रहा है। तो आप इसको यहाँ से डाउनलोड और इंस्टॉल कर लेंगे और फिर आप अपने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को ओपन करेंगे। तो चलिए मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। चलिए हम अपने वर्ड को ओपन करते हैं। इसको मैंने यहाँ से ओपन किया तो देखिए आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको सबसे पहले ऊपर साइड में एक दिख रहा होगा कॉर्नर पर प्लस का बटन, इस प्लस के बटन पर आप क्लिक करेंगे। जब इसमें आप क्लिक कर, कर देंगे तो आपके सामने ये कई सारे आपको पेजेस दिख जाएंगे। इसमें से आपको ये ब्लैंक डॉक्यूमेंट्स ले लेना है, ये सबसे पहले ही दिख रहा है। यहाँ से आप ब्लैंक डॉक्यूमेंट्स ले लेंगे और यहाँ से देखिए मेरा कीबोर्ड ऑन हो गया तो मैं यहाँ से बैक कर दिया हूँ। और यहाँ पर आपको देखिए कि मोबाइल टाइप का ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ से आप इसको अनचेक कर देंगे तो आपके सामने देखिए एक पूरा पेज आ गया है। यहाँ पर आप कुछ भी लिखना चाहते हैं तो आपको यहाँ डबल क्लिक करना होगा और यहाँ से आप बड़ी आसानी से कुछ लिख सकते हैं। देखिए कीबोर्ड आ गया है और यहाँ से देखिए मेरे में हिंदी का ऑप्शन दिख रहा है। यहाँ से मैं देखिए इसमें क्लिक कर दूंगा तो मैं यहाँ पर देखिए जो कुछ भी लिखूंगा ये मेरा हिंदी में लिख जाएगा। मैं यहाँ जैसे कुछ भी लिखना चाहूँ तो देखिए मेरे हिंदी में लिख गया है। अगर आपको यहाँ पर आपको अपनी वॉइस से रिकॉर्ड करना है, मतलब कि बोल करके रिकॉर्ड करना है, तो देखिए आपको यहाँ पर ये माइक का ऑप्शन दिख रहा है कीबोर्ड में ही, इसमें क्लिक करेंगे और यहाँ से आप सेटिंग्स में जाएंगे। जब आप सेटिंग्स में आ जाएंगे तो देखिए आपके सामने एक लैंग्वेजेज का ऑप्शन दिख रहा है। ये लैंग्वेज के ऑप्शन पर आप क्लिक करके यहाँ से आप हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज चूज कर लेंगे। देखिए मैंने ये इंग्लिश लैंग्वेज चूज की है, इसको मैं यहाँ चूज कर लेता हूँ और आपको नीचे मिल जाएगी हिंदी। यहाँ से आप स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे तो आपके सामने देखिए हिंदी दिख रही है। यहाँ से आप इसको सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ से इसको आप सेव कर देंगे। सेव कर देंगे तो फिर बैक आएंगे। अब अपने कीबोर्ड से आप कुछ भी बोल के लिखेंगे माइक से तो यहाँ पर वो हिंदी में लिख जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर अपना कुछ वर्ड्स को मैंने कॉपी करके रखा तो यहाँ पर मैं पेस्ट करता हूँ। आपको मैं यहाँ पर लिख के दिखाऊंगा तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, तो इसलिए यहाँ पर मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए आप थोड़ी देर क्लिक करेंगे तो देखिए आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको सबसे पहले दिख रहा है ये पेस्ट का ऑप्शन, इससे आप यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। अब आपको इसकी मैं पूरी जानकारी दे देता हूँ। यहाँ पर इसको मैं पूरा पहले कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ देखिए आप थोड़ी देर क्लिक करेंगे तो देखिए आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ से आपको सिलेक्ट are दिख रहा है, यहाँ से आप इसको सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर आपको देखिए सबसे पहले दिख रहा है ये कैंची टाइप का ऑप्शन, यहाँ से आप ये पूरे वर्ड को कट कर सकते हैं। और उसके बगल में आपको दिख रहा है, यहाँ से इसको आप कॉपी कर लेंगे। तो यहाँ से मुझे कॉपी करना है तो मैं यहाँ से इसको ऐसे कॉपी कर लूँगा। और फिर आपको कुछ करना है तो फिर आप यहाँ पर थोड़ी देर क्लिक करेंगे और सिलेक्ट ऑल पर कर देंगे। तो देखिए आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ से आप इसको कट वगैरह कर सकते हैं। फिर आपको देखिए नीचे सबसे पहले दिखेगा ये बोल्ड का ऑप्शन दिख रहा है। ये बोल्ड के ऑप्शन से यहाँ से इसको आप बोल्ड कर देंगे। देखिए ये बोल्ड हो गया है। और बगल में आपको ऑप्शन दिख रहा है ये इटैलिक, यहाँ से आप इसको इटैलिक भी कर सकते हैं। और बगल में दिख रहा है अंडरलाइन का ऑप्शन, यहाँ से ये अंडरलाइन हो जाएगा। तो देखिए हमने ये सब कर दिया है। हम यहाँ से इसको अनचेक कर देते हैं, हमें ऐसा नहीं करना। और बगल में आपको दिख रहा है ये ये जो मतलब उसका हाईलाइटर का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ से आप क्लिक करेंगे तो ये आप किसी वो टेक्स्ट को, जैसे मान लिया मैंने पूरा सेलेक्ट किया हुआ है, आप यहाँ से किसी एक को सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे आपको आंसर ही हाईलाइट करना है तो आप यहाँ से आंसर हाईलाइट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर देखिए पूरा सेलेक्ट किया हूँ तो यहाँ से मैं इसको ऐसे कलर दे दूँगा, देखिए पूरा हाईलाइट हो गया है। अब मुझे इसे हटाना है तो मैं यहाँ से फिर थोड़ी देर क्लिक करूँगा। देखिए मैंने क्लिक किया और यहाँ देखिए सिलेक्ट ऑल का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ से मैं इसको पूरा सेलेक्ट कर लिया हूँ। और यहाँ से देखिए आपको फिर यहीं आपको हाईलाइटर पर जाना है और यहाँ से आप इसको नो फिल कर देंगे तो ये देखिए नो फिल हो गया है। अब आपको ये कलर का ऑप्शन दिख रहा है, इस कलर के ऑप्शन पर आपको आना है। तो यहाँ पर आप आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको कई सारे कलर मिल जाए मिल जाएंगे। यहाँ से आप अपना कोई कलर ले सकते हैं। जैसे मुझे कि ये कलर काफ़ी पसंद दिख रहा है, मैं इसको पूरा पहले सेलेक्ट कर लेता हूँ। मुझे जैसे कि रेड कलर काफ़ी पसंद आ रहा है तो मैं यहाँ से ये रेड कलर चूज कर लेता हूँ। देखिए मेरे पूरे टेक्स्ट जो रेड हो गए हैं। यहाँ से आप देखिए राइट साइड में दिख रहे हैं, तीन लाइन दिख रही हैं। यहाँ से आप इसमें क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ से आप ये कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर आपको पूरी यहाँ पर जैसे आपको आंसर मेंशन करना है, आपको ये ए बी सी डी नहीं लिखना है तो आप यहाँ से ये बुलेट्स भी लगा सकते हैं। इसके बाद आपको मान लीजिए कोई मिस्टेक कर दिया मैंने, जैसे ये बुलेट लगा दिया है, अब मुझे पहले जाना है कि जहाँ पर मैंने बुलेट नहीं लगाया हुआ लगाया था, यानी इसके पहले जाना है, तो यहाँ पर आपको सबसे ऊपर एक एरो का ऑप्शन दिख रहा है, ये थ्री डॉट के लेफ्ट साइड में, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे देखिए आप पहले में आ गए हैं जैसा आपने पहले किया था। अब आपको एक देखिए नीचे साइड में राइट साइड में सबसे पहले आपको एक एरो का ऑप्शन दिख रहा है, इसमें आप क्लिक करेंगे तो देखिए आपके सामने कुछ वही इंटरफेस दिख रहा है। यहाँ पर देखिए आपको सबसे पहले दिख रहा है ये जैसे कॉलीबरी बॉडी लिखा हुआ है, यहाँ से आप इसका फॉन्ट चेंज कर सकते हैं। यहाँ से आप कोई फॉन्ट ले सकते हैं, जैसा कि आपको लेना है वैसा आप ले सकते हैं। फिर आप नीचे आ जाएंगे तो आपको देखिए सबसे पहले दिख रहा है ये उसी के बगल में यहाँ पर आपको फॉन्ट साइज़ लिया हुआ है, यहाँ से आप इसका फॉन्ट साइज़ भी चेंज कर लेंगे। जैसे आपको Educational Video बनाना है, जैसे आपने हमने इसको बोल्ड कर दिया था तो यहाँ से आप ज़्यादा फॉन्ट मतलब इंक्रीज नहीं कर सकते हैं, यहाँ से आपको कम ही रखना है। जैसे मैं यहाँ पे 22 पर रख देता हूँ तो देखिए मेरा ऐसा हो जाएगा। यहाँ पर मैंने आपको बता ही दिया था कि हाईलाइट से आप क्या कर सकते हैं, फॉन्ट कलर चेंज कर लेंगे और क्लियर फॉर्मेटिंग से आप यहाँ जितना भी क्लियर मतलब फॉर्मेटिंग की होगी यहाँ से ये पूरा फॉर्मेट हो जाएगा। जैसे आपने टेक्स्ट वगैरह सब ऐड कर दिया है, मान लीजिए आपने साइज़ भी ऐड कर दिया है और इसका फॉन्ट भी चेंज कर दिया है, तो यहाँ से आप क्लियर फॉर्मेटिंग में क्लिक करके इसको पूरा क्लियर कर देंगे। जैसे मैं आपको करके दिखाता हूँ, देखिए पूरा वैसा हो गया जैसे पहले था। यहाँ से फिर मैं वैसे ही कर लेता हूँ और यहाँ से मैं इसको बोल्ड कर देता हूँ, इसका मैं साइज़ बढ़ा देता हूँ। तो चलिए मैंने साइज़ बढ़ा दिया, तो देखिए फिर ये वैसे आ जाएगा। अब यहाँ से मैंने बताया था कि आप यहाँ से बुलेट साइज ऐड कर सकते हैं, आपको नंबरिंग ऐड करना है तो आप नंबरिंग ऐड कर लेंगे। और इसके नीचे आपको दिख रहा है, यहाँ से आप देखिए अपने टेक्स्ट को आगे या पीछे कर सकते हैं। यहाँ से मैं करूँगा तो देखिए हल्का सा राइट साइड में आ गया। यहाँ से फिर मैं इसको करूँगा तो ये लेफ़्ट साइड में आ जाएगा। यहाँ से आप इसको बीच में कर सकते हैं, राइट साइड पे कर सकते हैं और फिर यहाँ से लेफ़्ट साइड में इसको कर देता हूँ। यहाँ से आप देखिए जैसे जस्टिफाई से आप कुछ भी कर सकते हैं। यहाँ से आप इसको करेंगे तो देखिए इसको आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। और यहाँ से मैं इसको बैक करता हूँ और यहाँ से आप इसका स्टाइल भी चेंज कर सकते हैं। आपको जैसा पसंद हो आप यहाँ से इसके स्टाइल चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ से देखिए मैंने आपको कुछ ऑप्शंस बता दिए हैं। यहाँ से आपके कॉलम पीडीएफ बनाने का माध्यम बता रहा हूँ, या ये मैं आपको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की पूरी जानकारी यहाँ पर नहीं दे सकते, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। यहाँ से लेकिन आपको एक ऑप्शन मैं और बता देता हूँ। जैसे यहाँ पर आपको होम का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ से आप जाकर इंसर्ट पे आप जाएंगे तो यहाँ पर आप यहाँ कोई इमेज भी ऐड कर सकते हैं। जैसे मुझे कि इमेज ऐड करनी है तो मैं देखिए पिक्चर के ऑप्शन पर जाऊँगा, यहाँ से मैं अपना फ़ोटो ले लेता हूँ और यहाँ से देखिए फ़ोटो लेने के बाद आपको फ़ोटो आ जाएंगी। जैसे मैंने एक इमेज ले ली है तो देखिए मैं ये इमेज ले लिया हूँ और इसको मैं यहाँ से डन कर देता हूँ। तो देखिए ये इमेज ऑटोमेटिकली यहाँ पर आ गई है। यहाँ से आप इसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं। चलिए मैं थोड़ा बैक आता हूँ, इसको मैं थोड़ा सा कम कर लेता हूँ। तो देखिए मैंने ये इमेज सेट कर दी है। आप यहाँ से चाहें तो और कई सारी इमेजेज ऐड कर सकते हैं। तो चलिए मेरा पीडीएफ रेडी हो चुका है। यहाँ पर देखिए मैंने केवल दो पेजेज ही लिए थे, यहाँ से आप और कई सारे पेजेज ले सकते हैं। अब यहाँ पर आपको इसको सेव करना होगा। तो फ्रेंड्स मैं ये जो इमेज ऐड किया था ये इमेज ऐड कर दिया हूँ, तो चलिए मैं इसको नहीं हटाऊँगा। अब यहाँ से आप इसको सेव करना है तो यहाँ पर आपको सबसे पहले दिख रहा है ये चेक का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ से आप इसको ऐसे ओके कर देंगे। और आपको सबसे पहले यहाँ पर इसको आप सेव करना है। तो सेव करने के लिए आपको ये थ्री डॉट पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको दिख रहा है सेव एज दिख रहा है। सेव एज करेंगे तो आपके सामने देखिए लोकेशन आ गई है। आपको सेव करना है this device, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और आपको जहाँ इसकी लोकेशन देना है यहाँ से आप उसकी लोकेशन दे सकते हैं। यहाँ पर आप डॉक्यूमेंट्स में आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से देखिए डॉक्यूमेंट्स करके आ रहा है। यहाँ से आप नाम भी चेंज कर सकते हैं। मैंने इसको चलिए नाम एक दे दिया है और ये मेरा टेक्स्ट सेव हो चुका है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ ये कहाँ सेव हुआ है। तो मैं अपने फाइल मैनेजर में आ गया हूँ देखिए, और डॉक्यूमेंट्स में मैं जाता हूँ। तो देखिए मैंने अभी डॉक्यूमेंट थ्री करके ये डॉक्यूमेंट सेव किया था। तो देखिए ये वहीं ओपन हो रहा है, ये डॉक्यूमेंट वर्ड में ही ओपन हो रहा है। तो इसको आपको पीडीएफ कन्वर्ट कर, में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो इसके लिए आपको अपना मोबाइल का डाटा मैं ऑन कर लेता हूँ और यहाँ से आपको दिखाता हूँ क्रोम ब्राउज़र में जा कर के। चलिए मैं क्रोम ब्राउज़र पर जाता हूँ और ये क्रोम ब्राउज़र पर देखिए मैंने आ गया आ गया हूँ। और यहाँ पर आपको टाइप करना है वर्ड टू पीडीएफ। आपको यहाँ पर वर्ड टू पीडीएफ मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ। चलिए मैंने ये देखिए टाइप कर दी है और यहाँ से मैं इसको सर्च कर देता हूँ। जब आप सर्च कर देंगे तो आपके सामने सबसे पहले ही ऑप्शन आ जाएगा वर्ड टू पीडीएफ कन्वर्ट। इसको आप ओपन करेंगे। यहाँ से देखिए आपको फाइल चूज का ऑप्शन दिख रहा है। यहाँ से आप अपनी चूज फाइल में जा करके फ्रॉम योर डिवाइस से अपनी फाइल ले लेंगे। चलिए हमने फाइल ले रहे हैं, हम फाइल यहाँ पर आएंगे और यहाँ से आपको अपने डॉक्यूमेंट्स में चले जाना है। चलिए मैं यहाँ पर अपने फाइल मैनेजर में जाता हूँ। आपने जहाँ डॉक्यूमेंट सेव किया होगा वहाँ से आप अपना डॉक्यूमेंट्स उठा लेंगे। और देखिए हमने अपना डॉक्यूमेंट्स ले लिया है। अब यहाँ थोड़ी देर यहाँ पर अपलोडिंग होगी। चलिए देखिए अपलोडिंग हो रही है। सब आपके सामने प्रैक्टिकली ही फ्रेंड्स मैं आपको दिखा रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं आए वीडियो पॉज करके करके आपको दिखा देता हूँ। सब आपके सामने प्रैक्टिकली हो रहा है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर देना फ्रेंड्स, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए यहाँ से मैं आपको डाउनलोड फाइल पर जाता हूँ और डाउनलोड फाइल पर आने के बाद फाइल डाउनलोड हो जाएगी। देखिए हमने फाइल डाउनलोड कर लिया, यहाँ से हम इसको डाउनलोड कर दिए। तो देखिए हमारी फ़ाइल डाउनलोड हो चुकी है और देखिए हमारी फ़ाइल डाउनलोड हो चुकी है। फ्रेंड्स ये देखिए मेरी इमेज और ये जो आंसर हमने टिक किया था ये थोड़ा सा नीचे आ गया, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको। यहाँ से आप इसको ऊपर भी कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स इस तरह से आप बड़ी आसानी से पीडीएफ फाइल क्रिएट कर सकते हैं और उसके ज़रिए आप एजुकेशनल वीडियो बना सकते हैं। अगर आपको एजुकेशनल वीडियो बनाने का वीडियो देखना है तो आपको ऊपर आई बटन में वो वीडियो की लिंक मिल जाएगी और उस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी दी गई है, वहाँ से आप जा कर के वीडियो देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना दोस्तों के साथ। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मन में कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों किसी नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे किसी अच्छे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।